Unit three के बाद अब इस वीडियो से हम Unit फोर स्टार्ट कर रहे हैं और अभ्यास सेट वन में टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस हैं, पैंतीस क्वेश्चन हैं और इसमें जो हमारा मेन फोकस होगा वो इंक्लूसिव एजुकेशन या समावेशी शिक्षा पे होगा। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में हम जानते हैं, समझते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन, सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया है, इंक्लूसिव एजुकेशन सिग्निफाइज कि समावेशी शिक्षा का अर्थ है, क्या अर्थ है? कक्षा के सभी विद्यार्थियों के लिए एक ही शिक्षण पद्धति होना, कि क्लास में सभी विद्यार्थियों के लिए बिल्कुल एक ही शिक्षण पद्धति होना, सभी को एक ही तरह से पढ़ाना। सेकंड, सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही सुविधा का होना, कि चाहे सामान्य विद्यार्थी हैं चाहे दिव्यांग विद्यार्थी हैं, स्पेशल चाइल्ड हैं, सभी के लिए एक ही तरह की सुविधा होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी, सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही विद्यालय होना। और डी की अगर हम बात करें, सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग विद्यालय होना। तो देखिए, जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं ना, तो इंक्लूसिव का मतलब होता है समावेशन, मिल जाना, ठीक है। तो जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं तो कक्षा में सभी विद्यार्थियों के लिए एक ही शिक्षण पद्धति होना, ठीक है, इस ये तो मेल नहीं खाता इंक्लूसिव एजुकेशन से, क्योंकि यहाँ पर इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब पूछा जा रहा है, इसका क्या अर्थ है। तो इंक्लूसिव का मतलब होता है मिल जाना, ठीक है। तो पहला जो ऑप्शन है इससे बिल्कुल जो क्वेश्चन पूछा गया उससे बिल्कुल मेल नहीं खाता। सेकंड अगर हम बात करें सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही सुविधा देना, तो सुविधा का और इंक्लूजन का क्या मतलब है, ठीक है। यहाँ पर तो पूछा जा रहा है ना समावेशी शिक्षा का क्या अर्थ है, तो ऑप्शन नंबर बी ये भी मेल नहीं खाता क्वेश्चन से। ऑप्शन नंबर अगर हम सी की तरफ देखें तो सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही विद्यालय होना, ठीक है। तो देखिए नॉर्मल हम देखते हैं ना कि जो सामान्य जो बच्चे होते हैं, ठीक है, वो नॉर्मल स्कूल में जाते हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट के हों, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट के हों, चाहे प्राइवेट स्कूल हो, तो नॉर्मल स्कूल में जाते हैं। और जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनके लिए स्पेशल स्कूल होते हैं, उनके लिए अलग तरह का स्कूल होता है। जो देख नहीं सकते उनके लिए अलग स्कूल होता है, जो सुन नहीं सकते उनके लिए अलग स्कूल होता है। लेकिन जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं ना, समावेशन की बात करते हैं, तो मतलब क्या है कि चाहे नॉर्मल बच्चा हो चाहे स्पेशल बच्चा हो, सभी को एक ही स्कूल में, एक ही क्लासरूम में, ठीक है, सभी को एक साथ शिक्षा दी जाए। तो इस हिसाब से जब हम देखते हैं ऑप्शन सी और डी, तो सी कहता है कि सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही विद्यालय होना, लेकिन डी कहता है कि सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग विद्यालय होना। तो जब अलग-अलग विद्यालय की बात हो रही है तो इसमें तो इंक्लूजन का मतलब ही नहीं हो जाता। तो राइट आंसर क्या है, सी।
ठीक है, क्योंकि सी क्या कह रहा है, सामान्य और दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए एक ही विद्यालय होना, तभी तो इंक्लूजन होगा कि नॉर्मल बच्चे और जो स्पेशल बच्चे हैं सभी एक ही स्कूल में आकर एक साथ पढ़ेंगे, तभी तो हम कहेंगे ना इंक्लूसिव एजुकेशन या समावेशी शिक्षा। तो समावेशन किसका हो रहा है, जो नॉर्मल बच्चे हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, ठीक है, सभी बच्चे एक साथ एक स्कूल में आके पढ़ेंगे तभी तो समावेशन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मतलब समझ में आ गया होगा कि समावेशी शिक्षा या इंक्लूसिव एजुकेशन एक इस तरह की शिक्षा है जहाँ पर सभी तरह के जो बच्चे हैं एक साथ आकर एक विद्यालय में पढ़ते हैं, एजुकेशन लेते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Question number two, an inclusive school, समावेशी विद्यालय विद्यार्थियों की विकलांगता के अनुसार उनके सीखने की जरूरतों को तय करता है। कोई देख नहीं सकता तो उसकी सीखने की जरूरत अलग होगी, कोई सुन नहीं सकता तो उसको अलग तरीके से सिखाया जाए, कोई बोल नहीं सकता उसको अलग तरीके से सिखाया जाए, इस तरह की बात इसमें की जा रही है। और बी की बात करें तो सभी विद्यार्थियों की सीखने की क्षमता को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। सी की बात करते हैं तो विद्यार्थियों के बीच अंतर करता है। और डी की बात करें तो विशेष रूप से सक्षम विद्यार्थियों के सीखने के परिणामों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। तो देखिए, जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं तो इसकी एक और विशेषता है, बच्चों में किसी तरह का डिफरेंस नहीं करना, सबको एक साथ पढ़ाना। ठीक है, सबको उनकी जरूरतों के हिसाब से, सबको आ, मतलब जिसका सीखने का जैसा तरीका है उस चीज को ध्यान में रखकर सबको एक साथ सिखाना। तो इस हिसाब से अगर देखें तो ऑप्शन नंबर जो ए है, ठीक है, विद्यार्थियों की विकलांगता के अनुसार उनको सीखने की जरूरत तय करना कि भाई नहीं तुम देख नहीं सकते तो तुम जाके इस तरह की एजुकेशन लो, तुम सुन नहीं सकते तो तुम इस तरह की एजुकेशन लो, तुम बोल नहीं सकते तो तुम्हारे लिए एजुकेशन अलग होगी। तो क्या ये ठीक होगा? नहीं होगा ना। तो मतलब ये ऑप्शन जो है ये ठीक नहीं है। ठीक है, फिर ऑप्शन अगर हम बी की बात करते हैं तो सभी विद्यार्थियों की सीखने की क्षमता को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध। तो यहाँ पर किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं, सभी बच्चों के लिए काम करना है, सभी बच्चों को और बेहतर बनाना है। तो बी ऑप्शन तो काफी अच्छा लग रहा है। सी को भी देख लेते हैं। तो सी, विद्यार्थियों के बीच अंतर करना, तो नहीं भाई, इस तरह की तो बात इंक्लूसिव एजुकेशन में होती नहीं, यहाँ तो अंतर को खत्म करने की बात होती है। और डी की बात करें, विशेष रूप से सक्षम विद्यार्थियों के सीखने के परिणामों को बेहतर बनाना, नहीं, यहाँ पे चाहे विशेष रूप से सक्षम विद्यार्थी हो चाहे सक्षम विद्यार्थी नहीं हो, सभी के लिए काम करना, सभी की लर्निंग को बेहतर बनाना। तो डी भी ऑप्शन ठीक नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, बी, सभी विद्यार्थियों की सीखने की क्षमता को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध होना, बेहतर बनाने का प्रयास करना।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या पूछा गया इसमें, समावेशी शिक्षा मानती है कि हमें डैश को डैश के अनुरूप बदलना चाहिए। Inclusive education assume that we should change the dash to fit the dash. तो यहाँ पर क्या आएगा, system, child, environment, family, child, environment, child, system. तो यहाँ पर क्या ऑप्शन होगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर जो होगा वो होगा आंसर ए। समावेशी शिक्षा मानती है कि हमें प्रणाली को बाल के अनुरूप बदलना चाहिए, ठीक है। बाल का मतलब है बालक, बच्चों के अनुरूप बदलना चाहिए, क्योंकि हम देखते हैं ना कि जब समावेशी शिक्षा की बात करते हैं तो मतलब क्या है कि एक ही विद्यालय में स्पेशल बच्चा भी आ रहा है, नॉर्मल बच्चा भी आ रहा है, ठीक है। तो फिर मतलब क्या है कि जो स्कूल है, स्कूल में जो पढ़ने पढ़ाने का तरीका है, ठीक है, तो बच्चों की जरूरतों के हिसाब से उसमें बदलाव लाना चाहिए। तो इसलिए क्या किया जा रहा है कि शिक्षा मानती कि हमें सिस्टम को बच्चों के अनुरूप बदलना चाहिए। अगर बच्चों के अनुरूप बदलेंगे तभी तो अच्छे से हम उनको पढ़ा सकते हैं, ठीक है। नॉर्मल हम देखते हैं नॉर्मल विद्यालयों में क्या होता है, ठीक है, अ, समावेशन से हटकर हम बात करते हैं तो बच्चों को स्कूल के हिसाब से चलना पड़ता है, ठीक है, जो करिकुलम है उसके हिसाब से चलना पड़ता है। लेकिन इंक्लूसिव एजुकेशन में बात की जा रही है कि बच्चों के हिसाब से चीजों को मॉडिफाई किया जाए। तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा क्या होगा, ए होगा कि inclusive education assume that we should change the system to fit the child. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन समावेश को सब का सबसे अच्छा वर्णन करता है? Which one of the following statement best describe inclusion. तो यहाँ पर इंक्लूजन का तो मतलब आपको अभी तक थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा ना, तो ऑप्शन भी देख ही लेते हैं। कुछ बच्चों को उनकी क्षमताओं के अनुसार अलग किया जाना चाहिए, तो ये अलगाव की बात तो इंक्लूजन में होती ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, कुछ बच्चे बिल्कुल भी नहीं सीख सकते। नहीं सीख सकते तो क्या हुआ, सिखाना तो टीचर का काम है, तो आ, ये दोनों भी समावेशन का अच्छा वर्णन नहीं कर सकते। थर्ड देखते हैं, सभी बच्चों को नियमित स्कूल प्रणाली में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। और डी की बात करें तो विशेष बच्चे ईश्वर का एक विशेष उपहार है, इसका तो कोई मतलब ही नहीं बनता। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा कि इनमें क्वेश्चन क्या था कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा कथन समावेशन का या इंक्लूजन का सबसे अच्छा वर्णन करता है, तो फिर आंसर क्या होगा यहाँ पर सी, सभी बच्चों को नियमित स्कूल प्रणाली में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है, इसलिए सभी बच्चों को बिना किसी भेदभाव स्कूल में उनको पढ़ाया जाए, उनकी जो बच्चों की जो क्षमताएं हैं उस हिसाब से बच्चों को सिखाया जाए, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। अब क्वेश्चन नंबर फाइव क्या पूछा गया है कि सभी के लिए स्कूलों में सभी की शिक्षा, education of all in school for all, कि सभी के लिए स्कूल, ऐसे स्कूल जो सभी के लिए हो, मतलब समावेशी विद्यालय, इंक्लूसिव स्कूल, और जिसमें सभी को शिक्षा मिले, तो निम्नलिखित में से किसके लिए एक टैगलाइन हो सकती है? तो किसके लिए हो सकती है? सभी के लिए शिक्षा बिना किसी भेदभाव के, और सभी स्कूल सभी का, एक स्कूल जो हो सभी का हो, और सभी बच्चे बिना किसी भेदभाव के उसमें जाएं और उसमें पढ़ें। तो जाहिर सी बात है इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा। लेकिन साथ साथ हम देख लेते हैं, जब हम एक ही बात करते हैं कोहेसिव एजुकेशन, समेकित शिक्षा की बात करते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है? एक तरह से हम यहाँ पर आप कह सकते हैं कि इंडिविजुअल एजुकेशन। बहुत बार ऐसे भी होता है कि जो आ, जो दिव्यांग बच्चे हैं, स्पेशल चाइल्ड हैं, वो स्कूल नहीं जा पाते, स्कूल घर से दूर होता है, बहुत सारे कारण होते हैं। तो ऐसे में जो प्रशासन है वो उन बच्चों के लिए उस एरिया में उनके लिए टीचर नियुक्त करता है और टीचर वहां पर जाकर बच्चों को पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो एजुकेशन जो होती है उसको कोहेसिव या समेकित शिक्षा बोलते हैं, इंडिविजुअल लर्निंग भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। फिर कोऑपरेटिव एजुकेशन, सहकारी शिक्षा, जहाँ पे स्कूल में सभी बच्चे टीचर एक दूसरे की सहायता से सीखते हैं। और एक्सक्लूसिव एजुकेशन, विशेष शिक्षा, तो यहाँ पर क्या बात की जाती है, एक्सक्लूसिव एजुकेशन, विशेष शिक्षा, जो जो स्पेशल बच्चे हैं इनके लिए जो अलग से शिक्षा की व्यवस्था की जाती है, अलग से स्कूल चलाए जाते हैं, तो वो हो गया एक्सक्लूसिव एजुकेशन, विशिष्ट शिक्षा, ठीक है। तो यहाँ पर जब बात की जा रही है कि सभी के लिए शिक्षा और सभी के लिए स्कूल, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इंक्लूसिव एजुकेशन होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो यहाँ पर क्या पूछा गया है कि वंचित समूहों के विद्यार्थियों को समान विद्यार्थियों के साथ पढ़ाया जाना चाहिए, इसका तात्पर्य क्या है? क्या है? Inclusive education, special education, integrated education and exclusive education. तो देखिए इसका साफ सा है कि भाई वंचित समूह के विद्यार्थियों को समान विद्यार्थियों के साथ पढ़ाया जाए, मतलब इंक्लूड किया जाए, इंक्लूजन की यहाँ पे बात की जा रही है। तो यहाँ पे भी राइट आंसर जो होगा क्या होगा? इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेश समावेशी शिक्षा इसका आंसर होगा। लेकिन देखिए आपको बाकी की जो तीन चीजें हैं ना, इसको भी समझना जरूरी हो सकता है एग्जाम में इसमें से भी पूछ ले। तो स्पेशल एजुकेशन क्या होता है? तो स्पेशल एजुकेशन में क्या किया जाता है कि जैसे इंक्लूसिव, हम सबसे पहले बिल्कुल हम नीचे से स्टार्ट करते हैं ऑप्शन डी से, ठीक है। तो एक्सक्लूसिव एजुकेशन, तो एक्सक्लूसिव एजुकेशन क्या करता है? विशेष शिक्षा की जो शिक्षा प्रणाली से ना जो दिव्यांग बच्चे हैं, जो विशेष सहायता वाले बच्चे हैं, इनको बिल्कुल ही अलग थलग कर देता है, ठीक है। लेकिन जब हम स्पेशल एजुकेशन पर आते हैं तो स्पेशल एजुकेशन में क्या बात की जाती है कि नहीं, नॉर्मल बच्चों के लिए अलग स्कूल होंगे और जो स्पेशल बच्चे हैं, जो दिव्यांग बच्चे हैं, इनके लिए अलग स्कूल होंगे, ठीक है। तो स्पेशल एजुकेशन क्या है कि जो स्पेशल बच्चों के लिए अलग से एजुकेशन, अलग से विद्यालय की बात करता है। लेकिन जब हम इंटीग्रेटेड एजुकेशन पे आते हैं ना, तो इंटीग्रेटेड एजुकेशन का मतलब क्या है, एकीकृत शिक्षा। इंटीग्रेटेड एजुकेशन में कहा जाता है कि जो स्पेशल बच्चे हैं ना, उनको नॉर्मल स्कूल में उनको दाखिला दे दिया जाए। जैसे आप अपने घर के आसपास भी अगर आपके कोई स्कूल है जहाँ पर स्पेशल बच्चे एक दो आपको स्कूल में देखने को मिल जाते होंगे। लेकिन यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है इंटीग्रेटेड एजुकेशन में कि स्पेशल बच्चों को नॉर्मल बच्चों के साथ स्कूल में दाखिला तो दे दिया गया, स्पेशल बच्चे जो हैं नॉर्मल बच्चों के साथ क्लासरूम में बैठे हैं, लेकिन उनके लिए अलग से शिक्षा का, उनके लिए शिक्षा का कोई प्रबंध नहीं है। विद्यालय में क्लासरूम में उनके लिए किसी तरह के कोई संसाधन नहीं है, ठीक है। मतलब बच्चे क्लास में आ तो गए हैं लेकिन उनको पढ़ाने की ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, ऐसा कोई संसाधन नहीं है। इंटीग्रेटेड का मतलब है कि बच्चों को सिर्फ स्कूल में एंट्री देना। और एक्सक्लूसिव में तो स्टार्टिंग का इसमें तो बिल्कुल ही बाहर अलग कर दिया कि नहीं भाई इनके लिए कोई शिक्षा की व्यवस्था नहीं है। तो स्पेशल में अलग स्कूल हो, स्पेशल बच्चों के लिए अलग स्कूल हो, नॉर्मल बच्चों के लिए इंटीग्रेटेड में कि चलो कोई नहीं, आप स्पेशल बच्चों को नॉर्मल स्कूल में आप उनको एंट्री दे दो, लेकिन यहाँ पर उनके लिए जो संसाधनों की बात कर रहे हैं, उनके लिए अलग अलग मेथड्स की बात कर रहे हैं, अलग स्पेशल टीचर की बात कर रहे हैं, ऐसी कोई प्रबंध नहीं है। लेकिन जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं ना, तो सबसे अपडेटेड है इस प्रणाली में क्या है कि एक ही विद्यालय में नॉर्मल बच्चे भी हैं, स्पेशल बच्चे भी हैं, दोनों साथ पढ़ेंगे और जो स्पेशल बच्चे हैं, ठीक है, उनकी जरूरतों के हिसाब से जो सारी सामग्री है, जो टूल्स हैं, वो सारे अवेलेबल हैं। बच्चों के लिए स्पेशल टीचर्स भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सारी सुविधाएँ जो हैं सभी बच्चों के लिए अवेलेबल है। तो ये है इंक्लूसिव एजुकेशन। तो ये बेसिकली इनमें फर्क है, इनमें अंतर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, समावेशी शिक्षा की सफलता किस पर निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है, देखते हैं। कम्युनिटी सपोर्ट की सामुदायिक समर्थन होना चाहिए, फिर एटीट्यूडनल चेंज अमंग टीचर्स की शिक्षकों के बीच व्यवहार परिवर्तन, और उसके बाद हाई क्वालिटी टीचिंग लर्निंग, उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षण अधिगम, या हाई क्वालिटी टेक्स्ट बुक। तो देखिए हाई क्वालिटी टेक्स्ट बुक की बात करते हैं ना, ठीक है, तो उनका जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं, ठीक है, तो इस पर डिपेंड ही नहीं करेगी क्योंकि आ, कोई बच्चा देख नहीं पा रहा, कोई बच्चा सुन नहीं पा रहा, कोई बच्चा बोल नहीं पा रहा, तो हर बच्चों के लिए अलग सामग्री कहीं ना कहीं चाहिए होगी, ठीक है, तो इसका इससे कोई मतलब नहीं। फिर हम हाई क्वालिटी टीचिंग लर्निंग की बात करते हैं तो उच्च गुणवत्ता वाला शिक्षण अधिगम तो किस तरह से होगा, अब नॉर्मली जब हम बात करते हैं ना, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं, तो इसको देखिए आप सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं कि बच्चा स्कूल जा रहा है, ठीक है, तो स्कूल में जो अ, सीखने सिखाने की जो सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है ना, वो किसकी है? टीचर की है। अगर टीचर बच्चों के साथ समय बिताएगा, बच्चों को समझेगा, बच्चों पर ध्यान देगा और बच्चों पे पूरी मेहनत करेगा ना, तभी वो बच्चा सीख सकता है, तभी वो बच्चा आगे बढ़ सकता है, ठीक है। और अगर टीचर ही बच्चों को इग्नोर कर देगा कि नहीं चलो ये दिव्यांग है, ठीक है, स्पेशल है, इसको सिर्फ इस इस पर क्या ध्यान देना, इस पर क्यों टाइम खराब करना, तो अगर टीचर का बच्चों के लिए, इस तरह के बच्चों के लिए जो स्पेशल बच्चे हैं, ठीक है, जो पिछड़े बच्चे हैं, अगर ऐसे बच्चों के लिए टीचर का एटीट्यूड अगर नेगेटिव होगा तो बच्चों को सही नहीं सिखाएगा, बच्चों के साथ डिस्क्रिमिनेशन करेगा, तो कहीं ना कहीं बच्चों पर एक नेगेटिव असर पड़ेगा और हो सकता है कि बच्चे स्कूल छोड़ दें। बहुत बार हमने देखा है ना कि बच्चे सिर्फ टीचर के एटीट्यूड की वजह से, टीचर के व्यवहार की वजह से स्कूल छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ऐसे में अगर टीचर बच्चों को सपोर्ट करे, ठीक है, टीचर बच्चों के साथ मेहनत करे, टीचर क्लास में एक अच्छा एनवायरनमेंट डेवलप करे, तो सभी बच्चों का जो विकास है अच्छा होगा, सभी बच्चों में आत्मविश्वास अच्छा अ, मतलब बढ़िया हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर हम देखते हैं ना कि जो सबसे जो सही इसका जो आंसर है वो क्या है, एटीट्यूडनल चेंज अमंग टीचर की, शिक्षकों के बीच व्यवहार परिवर्तन, ठीक है। अगर शिक्षकों का व्यवहार पॉजिटिव होगा सभी बच्चों के लिए, उनके मन में किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, वो सभी बच्चों को अपना बच्चा मानकर उनको पढ़ाएंगे सिखाएंगे, तभी जो हम कह, कहते हैं ना इंक्लूसिव एजुकेशन, वो सक्सेस हो सकता है। मान लो सोसाइटी कितनी भी सपोर्ट क्यों ना करे, ठीक है, उच्च गुणवत्ता वाले आप लर्निंग जो मटेरियल हैं, ठीक है, टूल्स हैं, आप कुछ भी आप ला दें, ठीक है, आप अच्छी बुक भी ला दें, लेकिन अगर टीचर का एटीट्यूड बच्चों के लिए ठीक नहीं है तो आप बच्चों को कैसे सिखाएंगे? क्योंकि लास्ट जो आ, हम देखते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो तो टीचर की है, तो टीचर का जो एक सकारात्मक व्यवहार होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछा है, सफल समावेशन के लिए निम्नलिखित की आवश्यकता होती है सिवाय, इनमें से एक को छोड़कर बाकी सबकी आवश्यकता है। तो कौन सा पॉइंट है जिसकी आवश्यकता इंक्लूजन के लिए नहीं है, इंक्लूसिव एजुकेशन के लिए नहीं है, ठीक है, जिसकी बात इंक्लूसिव एजुकेशन में नहीं की जाती, ठीक है। तो एक एक पॉइंट देखते हैं। अलगाव, involvement of parents, capacity building, और लास्ट की बात करें तो सेंसिटाइजेशन, संवेदनशीलता। तो अगर हम इन पॉइंट में देखते हैं ना, नजर हम देखते हैं, ये अगर देखें तो देखिए अलगाव की बात हो रही है। अब जब अलगाव की बात हो गई, ठीक है, सेग्रीगेशन की बात हो गई, तो इसका तो बिल्कुल इंक्लूसिव एजुकेशन में तो इसकी कोई जगह बनती ही नहीं है।
इन्वॉल्वमेंट ऑफ पेरेंट्स बिल्कुल सही है, कैपेसिटी बिल्डिंग सही है, और बच्चों के लिए सेंसिटाइजेशन संवेदनशीलता बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा कि सफल समावेशन के लिए निम्नलिखित में से आ, किसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित की आवश्यकता होती है सिवाय किसको छोड़कर, तो यहाँ पर सेग्रीगेशन की आवश्यकता नहीं होती, अलगाव की आवश्यकता नहीं होती। इंक्लूसिव एजुकेशन में, सक्सेसफुल इंक्लूजन में इसका कोई स्थान नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन समावेशी शिक्षा includes teachers from marginalised group की हाशिए पे पड़े समूहों के शिक्षकों को शामिल करता है। यहाँ तो हमने इंक्लूसिव एजुकेशन में हम तो बच्चों की बात कर रहे थे ना, टीचर की बात तो हमने नहीं की, तो मतलब क्या है इस पॉइंट, जो ये पॉइंट है इस क्वेश्चन के हिसाब से ठीक नहीं है। सेकंड है celebrates diversity in the classroom की कक्षा में विविधता का जश्न मनाता है। मतलब जो क्लास में डाइवर्सिटी है, बच्चे अलग-अलग ग्रुप से आ रहे हैं, अलग-अलग क्षमताओं के आ रहे हैं, तो सबको वेलकम किया जाता है, सबके लिए काम किया जाता है। इसलिए क्या कहा गया, celebrates diversity in the classroom, कोई भेदभाव नहीं, सभी के साथ समान व्यवहार, सभी के लिए काम, सभी को सिखाना, सभी को आगे बढ़ाना, ठीक है, जिसकी जैसी सीखने की क्षमता है उस क्षमता के हिसाब से बच्चों को सिखाना। सी, सख्त प्रवेश प्रक्रियाओं को प्रोत्साहन। और डी की बात करते हैं नन ऑफ दिस, तो यहाँ पर हम देखते हैं ए भी नहीं होगा, ठीक है, सी की बात करते हैं तो सी भी नहीं होगा, डी तो होगा ही नहीं, तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर होगा बी, कक्षा में विविधता का जश्न मनाना। मतलब जो डाइवर्सिटी है बच्चों की, कोई देख नहीं सकता, कोई सुन नहीं सकता, कोई बोल नहीं सकता, कुछ बच्चे हैं पिछड़े वर्गों से आए हैं, तो सभी का वेलकम करना, वेलकमिंग एनवायरनमेंट इस तरह का, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है यहाँ पर, B, celebrate diversity in the classroom. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, समावेशी शिक्षा में शिक्षक की कौन सी विशेषता न्यूनतम महत्व की होती है? मतलब शिक्षक की ऐसी कौन सी विशेषता है जो इतनी महत्वपूर्ण नहीं होती, ठीक है। Option number one, patience and affection for student, विद्यार्थियों के प्रति धैर्य और स्नेह, नहीं इसकी जरूरत तो होती है, अधिक जरूरत होती है इसकी, क्योंकि क्लास में टीचर का जो पेशेंस है, टीचर का बच्चों के लिए प्यार है, बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ाने में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सेकंड देखते हैं, विद्यार्थियों की सीखने संबंधी अक्षमताओं के अक्षमताओं के बारे में ज्ञान, तो बिल्कुल अगर टीचर को बच्चों के जो अलग-अलग जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं उसके बारे में पता होगा तभी तो टीचर बच्चों को हेल्प कर सकता है, उनको और अच्छे से सिखा सकता है, तो इसकी भी जरूरत है।
थर्ड की अगर हम बात करते हैं टीचर की, ठीक है, मतलब शिक्षक की अपनी सामाजिक आर्थिक स्थिति। और चौथी अगर हम बात करें बच्चों के प्रति संवेदनशीलता, तो देखिए बच्चों के प्रति संवेदनशीलता भी बहुत जरूरी है, ठीक है, बच्चों के बारे में जानना भी बहुत जरूरी है, टीचर में पेशेंस और स्नेह होना बच्चों के लिए वो भी बहुत जरूरी है। लेकिन सी अगर ऑप्शन देखें ना, तो टीचर किस सामाजिक आर्थिक स्थिति से आ रहा है, तो इसका इंक्लूसिव एजुकेशन से हम अगर बात करें तो इसका इतना कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। टीचर चाहे अमीर घर से आ रहा है, चाहे गरीब घर से आ रहा है, चाहे किसी रिलीजन से आ रहा है, किसी कल्चर से आ रहा है, इससे कोई मतलब नहीं। मेन जो मोटिव क्या है, मेन जो उद्देश्य क्या है कि स्कूल में जाकर किस तरह से बच्चों को पढ़ा रहा है, ठीक है, किस तरह से बच्चों को सिखा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। अब इसमें क्या पूछा गया है, एक समावेशी विद्यालय में शिक्षक की प्रमुख जिम्मेदारी है। एक समावेशी विद्यालय में शिक्षक की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? Prepare lesson plan and teach accordingly, कि पाठ्य योजना तैयार करें और उसके अनुसार पढ़ाएँ। तो अपने सिर्फ योजना के अनुसार पढ़ाओ, बच्चों को मत देखो, ठीक है। तो prepare lesson plan and teach accordingly, या आपको लेसन प्लान के हिसाब से पढ़ाना है या क्लास में बच्चों की जो नीड है, जो जरूरतें हैं, उसके हिसाब से आपको पढ़ाना है। तो एक चीज हो गया। सेकंड हम देखते हैं, विद्यार्थियों की अलग-अलग सीखने की शैलियों के अनुसार सीखने के अवसर प्रदान करें। सी ऑप्शन देखते हैं, यथासंभव अधिक से अधिक गतिविधियाँ आयोजित करें। और डी की बात करते हैं तो कठोर अनुशासन बनाए रखें। तो देखिए इसमें जो सबसे पॉजिटिव आंसर है ना, वो क्या है, option B, provide learning opportunity according to the different learning style of student. की हम क्लास में देख रहे हैं एक बच्चा जो है अलग-अलग बैकग्राउंड से बच्चे आ रहे हैं, ठीक है, स्पेशल बच्चे भी हैं, नॉर्मल बच्चे भी हैं, स्पेशल बच्चे में भी अलग-अलग कैटेगरी है, कोई देख नहीं पा रहा, कोई सुन नहीं पा रहा, किसी को सीखने में टाइम लगता है। तो मतलब विद्यार्थियों को अलग-अलग सीखने की जो शैलियों के अनुसार उनके सीखने के अवसर प्रदान करें, मतलब बच्चों को इस तरह से अपॉर्चुनिटी दे ताकि बच्चे अपनी गति के हिसाब से, अपने पेस के हिसाब से चीज़ों को सीख सकें, चीज़ों को जान सकें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो क्वेश्चन नंबर 12 में क्या पूछा गया है, समावेशी कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सबसे कम महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पर क्या पूछा है, समावेशी कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सा पॉइंट सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो अगर वन की बात करें, ए की बात करें, less stress on competition and grades की प्रतिस्पर्धा और ग्रेड पर कम तनाव देना, ठीक है। सेकंड की बात करते हैं, अधिक सहकारी और सहयोगात्मक गतिविधि, more cooperative and collaborative activity. C की बात करते हैं, more efforts by teacher to cover the course completely.
और फोर की बात करते हैं तो विद्यालयों के, विद्यार्थियों के लिए कक्षा गतिविधियों के लिए अधिक विकल्प। तो इसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, सॉरी सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? तो जब आप इन पॉइंट को देखेंगे ना तो यहाँ पर लगेगा, देखिए सबसे हम पहला ये देखते हैं, less stress on competition and grades. तो ये तो अच्छी बात है कि कंपटीशन की बात करें, नंबर्स की बात करें तो इस पे ज़्यादा इस पे स्ट्रेस नहीं डालना, तो ये तो ठीक है। सेकंड की बात करते हैं more cooperative cooperative and collaborative activity, तो ये भी अच्छी चीज़ है, ये भी महत्वपूर्ण है। और डी की बात करते हैं तो विद्यार्थियों के लिए कक्षा गतिविधियों के लिए अधिक विकल्प की ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटी हो और बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटी करने के ऑप्शन मिले तो ये भी ठीक है। लेकिन अगर सी यहाँ पर जब हम देखें ना तो यहाँ पे क्या पूछा बोला जा रहा है कि टीचर का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, बच्चों पर ध्यान, बच्चों से ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि सिलेबस कंप्लीट करें, ठीक है। तो ये देखते हैं तो ये इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, सिलेबस कंप्लीट करना महत्वपूर्ण नहीं है, बच्चों को सिखाना, बच्चों को अवसर देना, उनको आगे बढ़ाना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, समावेशी कक्षा के लिए शिक्षकों के लिए किस प्रकार की तैयारी आवश्यक नहीं है। एक समावेशी कक्षा है, ठीक है, इंक्लूसिव क्लासरूम है, तो इंक्लूसिव क्लासरूम में जब टीचर पढ़ाने के लिए जाता है तो किस तरह की तैयारी की जरूरत नहीं है। देख लेते हैं। वन, वंचित परिवारों के बच्चों के साथ अच्छा संपर्क। सेकंड देखते हैं, धैर्य का निम्न स्तर होना, having low level of patience. पारिवारिक पृष्ठभूमि और विद्यार्थियों के व्यवहार के बीच बातचीत की अच्छी समझ। निदानात्मक और उपचारात्मक प्रतिक्रियाओं से परिचित होना। तो आप देखिए इसमें पूछा गया है कि किसकी तैयारी की आवश्यकता नहीं है, समावेशी कक्षा के लिए शिक्षकों के लिए किस प्रकार की तैयारी आवश्यक इतनी नहीं है। तो तैयारी कौन-कौन सी आवश्यक है? वंचित परिवारों के बच्चों के साथ अच्छा संपर्क, उसके लिए प्रयास करने चाहिए, तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि परिवार के से टीचर संपर्क करेगा तभी तो उन बच्चों को स्कूल तक ला पाएगा, तभी तो स्कूल को और परिवार को साथ में जोड़ पाएगा, तो ये तो जरूरी है। धैर्य का निम्न स्तर, ठीक है, तो धैर्य का निम्न स्तर अगर आप देखेंगे ना तो इस पॉइंट का ये थोड़ा सा पॉइंट अलग जा रहा है। अब सी भी हम देख लेते हैं एक बार कि पारिवारिक पृष्ठभूमि और विद्यार्थियों के व्यवहार के बीच बातचीत की अच्छी समझ होनी चाहिए, ठीक है, कि बच्चे किस परिवार से आ रहे हैं, ठीक है, उनकी पृष्ठभूमि क्या है, उसके हिसाब से बच्चों का क्या व्यवहार है, बच्चों को किस तरह से सिखाया जाए, तो इस चीज़ की भी तैयारी बहुत जरूरी है। क्लास में बच्चों को जानेंगे, उस हिसाब से तैयारी करेंगे, तभी तो बच्चों को अच्छे से पढ़ा पाएंगे। और डी की बात करते हैं निदान और उपचार की, बच्चों की समस्याओं को जानना और उसको उपचार करने का प्रयास करना, तो इन सब चीज़ों के लिए तैयारी आवश्यक है। लेकिन जब हम बात करते हैं ना आ, Having low level of patience की धैर्य का निम्न स्तर। तो एक ये हम देखते हैं कि ये जो पॉइंट है ये बिल्कुल उसका इंडिविजुअल एस्पेक्ट की ओर चला जा रहा है। तो इस चीज़ का जो हम बात करते हैं समावेशी कक्षा के हिसाब से देखें, तैयारी के हिसाब से देखें, तो ये पॉइंट थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, बी होगा। आगे बढ़ते हैं, option number question number fourteen, निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी शिक्षा का सिद्धांत नहीं है? तो यहाँ तक तो समावेशी शिक्षा बार बार वर्ड आते आते आपको काफी कुछ पता चल गया होगा। तो अब यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी शिक्षा का सिद्धांत नहीं है? विद्यार्थ विद्यालयों को विद्यार्थियों की जरूरत विद्यालयों को विद्यार्थियों की जरूरतों के हिसाब से ढलना चाहिए, ठीक है। सेकंड, विद्यार्थियों के विचारों को सुना जाना चाहिए और उन्हें गंभीरता से लिया जाना चाहिए। विद्यार्थियों के बीच व्यक्तिगत मतभेद समस्याओं का स्रोत है और सभी विद्यार्थियों को समान शैक्षिक अवसर दिए जाएं। तो देखिए यहाँ पर जब इन चारों पॉइंट को देखेंगे ना, फिर से यहाँ पे जब हम सी की बात करते हैं तो यहाँ पे फिर से आ गया इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात की जा रही है, व्यक्तिगत मतभेद की बात की जा रही है, इस तरह की प्रॉब्लम की बात की जा रही है। तो ये जो पॉइंट है ना, जब इंक्लूसिव एजुकेशन के प्रिंसिपल्स की बात करते हैं तो इस हिसाब से बिल्कुल ठीक नहीं बैठता, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, सी। कि जहां पे भी अलगाव की बात आती है, डिस्क्रिमिनेशन की बात आती है, तो मतलब वो इंक्लूसिव एजुकेशन में ऐसी चीजों के लिए कोई स्थान नहीं है। क्वेश्चन नंबर 15 की अगर हम बात करें, वंचित वर्गों के छात्र को यह बताने का सबसे प्रभावित तरीका कौन सा है कि आप उनसे क्लास की जो एक्टिविटी है उनमें भाग लेने के लिए और सफल होने की अपेक्षा करते हैं, ठीक है। तो जो बच्चे हैं, ठीक है, जो वंचित बच्चे हैं, जो डिसएडवांटेजेस सेक्शन से हैं, ग्रुप से हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, तो ऐसे बच्चों को आप किस तरह से बताएंगे, किस तरह से समझाएंगे, ठीक है, आप किस तरह से उन्हें कक्षा में भाग लेने के लिए, सफल होने के लिए आप प्रेरित करेंगे, सबसे प्रभावी तरीका कौन सा है? तो देखते हैं option one, make them believe that they can succeed, कि उन्हें विश्वास दिलाएं कि वह सफल हो सकते हैं। सेकंड की बात करें, अपनी रुचि के अनुसार उन्हें पढ़ाएं। थर्ड की बात करते हैं, दूसरे बच्चों के साथ उनकी तुलना करें। और फोर्थ की बात करें, इस बात पर जोर दें कि आपको उनसे बहुत उम्मीदें हैं। तो क्या आप फोर्थ की बात करते हैं, आप उन उनको जोर देंगे कि हम मुझे बहुत उम्मीदें हैं, मुझे बहुत उम्मीदें हैं, तुम ठीक है, तुम पास हो, तुम इस एक्टिविटी को कर लो, तो इस पे कहीं ना कहीं बच्चों पे तो प्रेशर आएगा ना। कहीं ना कहीं आपको आपको ही पता होगा कि जब आपके पेरेंट या आप, आपके टीचर आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें कर लें और आप उस पर सफल ना हो पाएँ, तो कहीं ना कहीं आपका मनोबल और ज़्यादा डाउन हो जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो ये पॉइंट है, आ, आ, या इस पॉइंट के थ्रू, ठीक है, इस ऑप्शन के थ्रू आप बच्चों में एक पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप नहीं कर सकते, ठीक है।
सेकंड, अगर हम बात करें दूसरों बच्चों के साथ दूसरे बच्चों के साथ उनकी तुलना करना, तो देखिए तुलना तो बिल्कुल नहीं की जा सकती, तो एक गलत तरीका है। अब बी की बात करते हैं, अपनी रुचि के अनुसार उन्हें पढ़ाएँ। अब आपको क्या करना है, आप अपनी रुचि के अनुसार बच्चों को पढ़ाओगे तो बच्चे सीखेंगे। इंक्लूसिव एजुकेशन में तो बात की जा रही है कि बच्चे की जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, जो बच्चों की नीड है, ठीक है, जो उनकी आवश्यकता है, उस हिसाब से बच्चों को लर्निंग एक्सपीरियंस दिए जाने चाहिए। तो आप अपनी रुचि के हिसाब से पढ़ाओगे, पता नहीं बच्चा सीख पाएगा नहीं सीख पाएगा, हमें तो बच्चों की रुचि देखनी है ना। लेकिन यहाँ पे जब हम ऑप्शन नंबर वन देखते हैं ना, तो यहाँ पर क्या है, उन्हें विश्वास दिलाएँ कि वह सफल हो सकते हैं, वो कर सकते हैं। तो टीचर का यही काम है, ठीक है, एक पॉजिटिव तरीके से आप कैसे बच्चों को आगे बढ़ा सकते हैं, उनको हमेशा हिम्मत दो, उनको हौसला दो कि नहीं तुम स्टार्ट तो करो, तुम करोगे तो सफल जरूर होगे, ठीक है। तो इस तरह से आप उनको मोटिवेट कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है, A make them believe, make them believe that they can succeed, कि उन्हें विश्वास दिलाएँ कि वह सफल हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, वंचित पृष्ठभूमि के बच्चों की जरूरतों को पूरा करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि, कि जो वंचित पृष्ठभूमि के जो बच्चे हैं, ठीक है, उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए शिक्षक को क्या चाहिए। पहला, give them a lot of written work, उनको खूब सारा होमवर्क दो, खूब सारा लिखित काम दो। सेकंड, उनके बारे में ज्यादा जानने की कोशिश करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चाओं में शामिल करें। थर्ड, उन्हें कक्षा में अलग से बिठा दें। डी की बात करें, उनकी उपेक्षा करें क्योंकि वे अन्य छात्रों के साथ बातचीत नहीं कर सकते। तो क्या करेंगे आप? A option B C D, आप उन्हें खूब सारा काम देंगे या उन्हें कक्षा में बिल्कुल अलग बिठा देंगे, या उनकी उपेक्षा करेंगे कि भाई तुम कुछ कर नहीं सकते, या आप क्या करेंगे, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करेंगे और क्लास में उनको क्या करोगे, उनको आप इंक्लूड करोगे क्लास में, क्लास में शामिल करोगे, क्लास की चर्चाओं में शामिल करोगे। क्या करेंगे आप? जो वंचित पृष्ठभूमि के बच्चे हैं उनमें आत्मविश्वास जगाने का, कक्षा का एक सदस्य बनाने का क्या तरीका है? उनको अलग बिठा दोगे तो क्या ये अच्छा तरीका है, या उनको खूब सारा काम दे दो, बाकी को कम दे दो, उनको खूब सारा काम दे दो, या क्लास में उनको हमेशा क्रिटिसाइज करो, या क्लास में उनको शामिल करो। तो यहाँ पे सबसे अच्छा तरीका क्या होगा, बी, ठीक है, कि try to find out more about them, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जाने और क्लास की जो एक्टिविटी है उनमें उनको शामिल होने की कोशिश करें, प्रयास करें, ताकि वो खुद को क्लास का एक सदस्य समझ सकें। आगे क्वेश्चन नंबर 17, सीखने की अक्षमता वाले बच्चों की शिक्षा का प्रावधान किसके माध्यम से किया जा सकता है?
ठीक है, a provision for education of children with learning disability can done through, तो यहाँ पे फिर से वही है कि जहाँ जब हम जो अक्षम बच्चे हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, जो डिसेबल बच्चे हैं, ठीक है, उनकी शिक्षा का प्रावधान का बेस्ट तरीका क्या है? तो जाहिर सी बात है हम बात कर रहे हैं इंक्लूसिव एजुकेशन की हमने बात की, ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर इंक्लूसिव एजुकेशन ही होगा। अब बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं। इंटीग्रेशन, देखिए इंटीग्रेशन का मतलब जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि यहाँ पर पूछा गया कि सीखने की अक्षमता वाले बच्चों की शिक्षा का प्रावधान किसके माध्यम से किया जा सकता है। तो देखिए इंटीग्रेशन का मैंने आपको बताया कि इंटीग्रेशन में क्या है कि आ, एक नॉर्मल स्कूल में आप स्पेशल बच्चों को डाल तो देते हैं, तो इंटीग्रेशन में क्या उनको एंट्री मिल गई, वो क्लास में बैठ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उनकी शिक्षा की अलग से कोई व्यवस्था नहीं है, ठीक है। और जब हम मेन स्ट्रीमिंग की बात करते हैं तो मेन स्ट्रीमिंग का है कि समाज में जो बच्चे ऐसे हैं जो मतलब आप देखते हैं अपने आसपास में कुछ लोग ऐसे हैं जो समाज में होते हुए भी समाज में बिल्कुल अलग हैं। जैसे आप ट्रैफिक रेड लाइट पे जो बच्चे हैं जो भीख मांगते हुए आपको दिखते होंगे, ठीक है, तो उनको मेन स्ट्रीम में लाना, उनको मुख्य धारा में लाना, उनको बाकी बच्चों के साथ एक एजुकेशन में उनको स्कूल में लाना, ठीक है, तो मेन स्ट्रीम अगर हम बा, बात करें, ठीक है, तो मेन स्ट्रीमिंग एक अलग चीज हो जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, जो लर्निंग डिसेबिलिटीज हैं, हम उन बच्चों की बात कर रहे हैं। तो ऐसे में जो सबसे बेटर जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा, इंक्लूसिव एजुकेशन, कि सीखने की अक्षमता वाले बच्चों की शिक्षा का प्रावधान किसके माध्यम से किया जा सकता है, इंक्लूसिव एजुकेशन के माध्यम से किया जा सकता है, ठीक है। क्योंकि हम मेन स्ट्रीमिंग की जब बात करते हैं ना, तो जरूरी नहीं कि जो मेन स्ट्रीम आप जिन बच्चों को कर रहे हो, ठीक है, इसमें गरीब बच्चे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो बेस्ट इसका जो तरीका है क्या है, इंक्लूसिव एजुकेशन। आगे क्वेश्चन नंबर 18 की अगर हम बात करें, 2005 में भारत सरकार ने किस वर्ष तक सभी स्कूलों को दिव्यांग अनुकूल बनाने का निर्णय लिया था? मतलब क्या है कि 2005 में गवर्नमेंट ने निर्णय लिया कि आगे आने वाले इस वर्ष तक, ठीक है, सभी हम इस तरह का प्रावधान कर देंगे कि सभी स्कूलों में जो दिव्यांग बच्चे हैं एडमिशन ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो इसका टारगेट क्या रखा गया था, 18, 2030, 2022 या 2020। तो राइट आंसर क्या है इसका, 2020, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। 19 शो से पता चलता है कि सामान्य कक्षाओं में दाखिल होने पर हल्के मंद बुद्धि वाले बच्चे, ठीक है, हल्के मंद बुद्धि वाले जो बच्चे हैं, किनको हम हल्के मंद बुद्धि जो हम कहते हैं ना कि जिनका जो दिमाग है, ठीक है, जो नॉर्मल बच्चे जो हैं सोचने समझने का तरीका होता है उतना तेज नहीं होता, उनसे थोड़े स्लो होते हैं, उतनी जल्दी से चीज़ों को समझ नहीं सकते। तो सोच से पता चलता है कि इस तरह के जो बच्चे हैं, ठीक है, जिनका आईक्यू लेवल थोड़ा कम है, तो समान कक्षाओं में दाखिल होने पर हल्के मन बुद्धि वाले बच्चे, अगर इन बच्चों को समान जो क्लासरूम है, नॉर्मल जो क्लासरूम है उनमें डाला जाए, समान बच्चों के साथ डाला जाए, तो क्या रिजल्ट आता है, क्या पता चला शोध में। ऑप्शन नंबर वन, समान विद्यार्थियों के समान प्रदर्शन करने लगते हैं। सेकंड, विशेष कक्षाओं में रखे जाने पर जितना प्रदर्शन करते हैं नॉर्मल स्कूल में समान बच्चों के साथ उससे और अधिक प्रदर्शन करते हैं, ठीक है। मतलब विशेष कक्षाओं में जितना प्रदर्शन कर रहे थे, स्पेशल क्लासरूम में जाने पर उनका नॉर्मल क्लासरूम में जाने पर उनका प्रदर्शन और अच्छा हो जाता है। सी, विशेष कक्षाओं में रखे जाने पर जितना प्रदर्शन कर रहे थे पहले, जब नॉर्मल क्लासरूम में उनको ले, ले जाया गया तो उतना ही प्रदर्शन कर रहे थे, उनमें कोई सुधार नहीं हुआ। डी, विशेष कक्षाओं में रखे जाने पर जितना प्रदर्शन करते थे नॉर्मल क्लास में उससे कम प्रदर्शन करते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन है और क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि सोच से पता चलता है कि सामान्य कक्षाओं में अगर हल्के मंद बुद्धि वाले बच्चों को शामिल किया जाए तो उन पर क्या असर आता है। और ऑप्शन क्या दिया गया, पहला है कि जो सामान्य बच्चे हैं उनके समान प्रदर्शन करने लगते हैं। दूसरा यहाँ पर ऑप्शन दिया गया कि पहले विशेष कक्षाओं में जितना प्रदर्शन कर रहे थे उससे अधिक प्रदर्शन करने लगे, उससे अच्छा प्रदर्शन करने लगे। और सी में है कि जितना पहले करते थे उतना अभी भी करने लगे, कोई फर्क नहीं आया। और डी क्या कहता है कि उससे कम प्रदर्शन करने लगे। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन बी, ठीक है, बी मतलब पहले विशेष कक्षाओं में जितना प्रदर्शन कर रहे थे, जब उनको नॉर्मल क्लास में लाया गया, नॉर्मल बच्चों के साथ लाया गया, तो उन पर थोड़ा एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा और उनकी जो परफॉर्मेंस में सुधार आया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अब यहाँ पर पूछा गया है प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता कौन होते हैं, ठीक है, who are the first generation learner. तो अब यहाँ पर एक नया क्वेश्चन आया है कि फर्स्ट जनरेशन लर्नर कौन होते हैं। ऑप्शन यहाँ पर देखिए, पहला है जो पढ़ने में बहुत अच्छे होते हैं उन्हें हम फर्स्ट जनरेशन लर्नर कहते हैं, या जो अपने परिवार में सबसे ज़्यादा शिक्षित हों उन्हें फर्स्ट जनरेशन लर्नर कहते हैं, या जो क्लास में बार बार फेल हो जाते हैं, या जो अपनी पीढ़ी में अपने पूरे खानदान में पहली बार विद्यालय पढ़ने के लिए जा रहे हों, जिन्होंने विद्यालय का पहली बार मुंह देखा है, जिन्होंने जिनका विद्यालय में पूरे खानदान में पहली बार एडमिशन हुआ है, जो बैग लेके स्कूल में जा रहे हैं पढ़ने के लिए, तो किसे कहा जाता है प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता या फर्स्ट जनरेशन लर्नर। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पे राइट आंसर होगा डी।
जो बच्चे अपने पूरे खानदान में, मतलब उन बच्चों से पहले उनकी पूरी पीढ़ी में अभी तक कोई स्कूल गया ना हो और वो बच्चे पहली बार स्कूल जा रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को हम क्या कहते हैं? प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता या फर्स्ट जनरेशन लर्नर हम उनको कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से कौन सी समस्या सामाजिक रूप से वंचित लोगों के सामने आती है? ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मली क्या पूछा गया है कि जो डिप्राइड ग्रुप होता है, जो हम देखते हैं सामाजिक रूप से पिछड़े जो लोग होते हैं, उनके सामने कौन सी समस्या ज्यादा उनको झेलने को मिलती है, उनके सामने कौन सी समस्या आती है, कौन सी प्रॉब्लम आती है। ऑप्शन नंबर वन, स्कूल में छात्रों और शिक्षकों के साथ द्वारा भेदभावपूर्ण व्यवहार, कि वो स्कूल में जाते हैं और उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, टीचर भी करते हैं, बच्चे भी करते हैं, इस तरह की समस्या आती है। या सीखने के लिए प्रेरणा की कमी, उनको कोई मोटिवेट नहीं करता, उनको कोई इनकरेज नहीं करता, कोई सही से गाइड नहीं करता, तो प्रेरणा की कमी होती है। तीसरा बात करें, अपनी रचनात्मकता को विकसित करने की अवसरों की कमी होती है, उनके पास अवसरों की भी कमी होती है। या डी सभी। तो यहाँ पर हम देखते हैं ना कि जो वंचित लोग होते हैं, जो डिप्राइव्ड जो ग्रुप होता है, इनके सामने जो सबसे बड़ी जो समस्या आती है, यहाँ पे हमें जो ऑप्शन ए भी है वो भी ठीक है, बी भी ठीक है और सी भी ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा क्या होगा, डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, अनाथ बच्चों को पढ़ाते समय शिक्षक को चाहिए कि वो, कि जब वो ऑर्फन बच्चे जो होते हैं उनको पढ़ा, जब क्लास में पढ़ाए तो टीचर को किस तरह से पढ़ाना चाहिए। ठीक है, तो क्या है सबसे पहला ऑप्शन, इस तथ्य को नजरअंदाज करें और इस बच्चे को कक्षा में अन्य बच्चों के बराबर ही समझें। ठीक है, सेकंड अगर हम बात करें, बच्चे पर विशेष ध्यान दें। थर्ड है, बच्चों को अन्य छात्रों की तुलना में कम गृह कार्य दें। या डी, बच्चों को कोई गृह कार्य न दें। तो आप एज ए टीचर क्या करेंगे इसमें? आप बच्चों को कोई काम नहीं देंगे, या आप बच्चों को नॉर्मल बच्चों की तुलना में कम काम देंगे, या आप उसी बच्चे पर विशेष ध्यान देंगे। तो जब इस तरह से नीचे की जो तीन काम है ना आप करने बैठेंगे, तो कहीं ना कहीं उस बच्चे को भी लगेगा कि नहीं, टीचर मेरे साथ थोड़ा सा अलग बर्ताव कर रहा है, मतलब टीचर को मेरे ऊपर तरस आ रही है। तो कहीं ना कहीं इससे बच्चे के मन में भी एक नेगेटिव फीलिंग जाती है। तो इसलिए सबसे अच्छा काम यही है कि आप उस बच्चे को भी बाकी सभी बच्चे के समान ही समझें, सभी बच्चे के समान ही ध्यान दें, सभी बच्चे के समान ही उसको पढ़ाएँ। ठीक है, तो ये सबसे अच्छा तरीका है। तो इससे बच्चों को भी ऐसा कुछ स्पेशल फील नहीं होगा, ठीक है। बच्चा भी अपने आप को अलग थलग नहीं समझेगा, ठीक है। तो ये आप काम कर सकते हैं, ये एक अच्छा तरीका है कि आप क्लास में सभी बच्चों को सिर्फ बच्चों की तरह समझें और आप अपना ऑब्जेक्टिव है कि मुझे सभी बच्चों को सिखाना है, सभी बच्चों को बताना है। किसी एक बच्चे के साथ अगर आप अलग ट्रीटमेंट करने लगेंगे ना, तो कहीं ना कहीं क्लास में भी बाकी जो बच्चे हैं और वो बच्चा उसको खुद भी कहीं ना कहीं उसको बुरा लग सकता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर 23, जो बच्चा सामाजिक नियमों या विनियमों, जो सामाजिक नियम है, जो कानून है, उसके विरुद्ध व्यवहार करता है, उस बच्चे को क्या कहते हैं? जो बच्चा हम देखते हैं ना, बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, ठीक है, 8वीं 9वीं 10वीं 11वीं में हम देखते हैं नॉर्मल जो इस तरह के बच्चे हैं इस एज में आते हैं, और जो सामाजिक नियम है, ठीक है, जो कानून है उसको नहीं मानते, ठीक है, गलत एक्टिविटी में लग जाते हैं, तो इस तरह के बच्चे को क्या कहते हैं? बैकवर्ड बच्चा, पिछड़ा हुआ, इडियोटिक, मूर्ख, डल या डेलिकेंट, अपराधी। तो इस तरह के जो बच्चों के लिए जो वर्ड यूज होता है क्या होता है? डेलिकेंट, अपराधी प्रवृत्ति के बच्चे। आगे क्वेश्चन नंबर 24, तो इसमें क्या पूछा है? विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए किस तरह से? विथ अदर नॉर्मल चिल्ड्रन, अन्य समान बच्चों के साथ, या स्पेशल चिल्ड्रन, या education should not be provided, ठीक है, विशेष विद्यालयों में, इन स्पेशल स्कूल की शिक्षा नहीं प्रदान की जानी चाहिए, ठीक है। ये ऑप्शन थोड़े से ऊपर नीचे हो गए हैं, तो यहाँ पर आप इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं कि जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं, ठीक है, उनको शिक्षा प्रदान कर, करनी चाहिए किस तरह से? नॉर्मल बच्चों के साथ, ठीक है, या स्पेशल चिल्ड्रन उनको आ, मतलब जो स्पेशल बच्चे हैं उनकी अलग क्लास होनी चाहिए, नॉर्मल बच्चों की अलग क्लास होनी चाहिए, इस तरह से करेंगे। अगर मान लो इस तरह से अगर आप करेंगे कि एक ही स्कूल में स्पेशल बच्चों की क्लास अलग हो, नॉर्मल की अलग हो, तो कहीं ना कहीं उस स्कूल में क्लासरूम में डिस्क्रिमिनेशन बढ़ेगा, ठीक है। बच्चों को, बच्चे भी क्लास में क्या करते हैं कि एक दूसरे को फिर चिढ़ाने लगते हैं क्लास के नाम पर। तो इस तरह से भी स्पेशल चिल्ड्रन की, स्पेशल चाइल्ड को अगर स्पेशल चाइल्ड के साथ अलग क्लासरूम में पढ़ाया जाए तो कहीं ना कहीं ये भी ठीक नहीं होता। और education should not be provided की शिक्षा नहीं प्रदान की जानी चाहिए, अगर उनको शिक्षा ना दी जाए ये तो सबसे खराब है। और विशेष विद्यालय मतलब स्पेशल बच्चे इनको अलग स्कूलों में उनको शिक्षा दो, नॉर्मल को अलग स्कूलों में शिक्षा दो, तो इससे कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन बढ़ता है। तो इसीलिए इसका जो सबसे अच्छा तरीका है वो तरीका क्या है? विथ नॉर्मल बच्चे की जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनको नॉर्मल बच्चों के साथ ही शिक्षा दी जाए। तो इससे क्या होगा, बच्चों में एक दूसरे के लिए समझ होगी, बच्चे एक एक दूसरे की समस्याओं को समझेंगे, ठीक है। और नॉर्मल बच्चे हैं, कहीं ना कहीं स्पेशल बच्चे उनके साथ होंगे तो उनके मन में भी उन बच्चों के लिए एक प्यार जो होगा, एक हम कहते हैं ना संवेदना जो है उसका विकास होगा, ठीक है। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है? Option A.
क्वेश्चन नंबर 25, तो 25 में क्या पूछा गया है कि वंचित बच्चों को नियमित रूप से स्कूल जाने के लिए प्रोत्साहित करने का सबसे उपयुक्त तरीका कौन सा है? कि जो वंचित बच्चे हैं, जो पिछड़े तबके के बच्चे हैं, अगर आप चाहते हैं कि बच्चा नियमित रूप से स्कूल में जाए तो क्या करेंगे, सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो सबसे पहला तरीका क्या है कि बच्चों को स्कूल ना जाने देना एक कानूनी अपराध घोषित कर दें कि जो पेरेंट्स बच्चों को स्कूल नहीं भेजेंगे उन पेरेंट्स को अपराधी मानकर जेल में डाल दिया जाएगा। ठीक है। सेकंड, स्कूल द्वारा नियुक्त एक बाल संग्रहकर्ता को हर रोज बच्चों के को घरों से लाना, कि आप क्या करो, इस तरह के जो वर्कर्स आप जॉब पे लगा दो जो रोज जाएँगे बच्चों को घर पे और घर से बच्चों को लेके आएँगे। तो क्या इतने सारे बच्चों के लिए इतने सारे वर्कर्स को अपॉइंट किया जा सकता है? ये भी ठीक नहीं है। सी ऑप्शन देखते हैं, paying children money every day, हर रोज बच्चों को स्कूल आने के पैसे दो, क्या ये ऑप्शन ठीक है? और डी ओपनिंग रेजिडेंशियल स्कूल, आवासीय विद्यालय खोलना, क्या अच्छा तरीका है इनमें से? तो देखिए इनमें से जो एक अच्छा तरीका है क्या है कि जैसे हम देखते हैं जो पिछड़े वर्ग से जो बच्चे आते हैं ना, उन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि उनको एक अच्छा माहौल नहीं मिल पाता, ठीक है, पढ़ने का, ठीक है। तो इसलिए आप बच्चों को पैसों का लालच देंगे, ठीक है, तो वो भी पॉसिबल नहीं कि गवर्नमेंट इतने ज़्यादा पैसे बच्चों पे खर्च कर सके, ठीक है, इतने जो एम्प्लॉय हैं अपॉइंट कर सके कि बच्चों को घर जाएँगे स्कूल लाएँगे, कानून बना के बच्चों के पेरेंट्स को जेल में डाल दिया जाए, तो ये चीज़ें ठीक नहीं है, ठीक है, क्योंकि हर किसी की अपनी अलग प्रॉब्लम होती है। इसलिए बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिले उन, उसके लिए क्या है, स्कूल खोलो और बोर्डिंग स्कूल होने चाहिए, आवासीय स्कूल होने चाहिए, ताकि उन बच्चों को स्कूल में लाया जाए, एक अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाए, ठीक है, ताकि वो बच्चे सीख सकें, आगे बढ़ सकें। तो यहाँ पर जो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं। एक प्रतिभाशाली बच्चा निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में औसत जो बच्चे से आगे निकल जाएगा? ठीक है, a gifted child will tend to surpass the average child in which of the following area. कि एक जो प्रतिभाशाली बच्चा है, स्कूल में हम देखते हैं ना, पढ़ना खेलना बहुत सारी एक्टिविटी होती है, तो एक प्रतिभाशाली बच्चा किस तरह के काम में नॉर्मल बच्चों से आगे निकल सकता है? पहला है रुचि की व्यापकता और सामान्य बहुमुखी प्रतिभा, second physical health and wellbeing, third academic achievement और फोर्थ सोशल मैच्योरिटी। ठीक है, तो देखिए जब हम ऑप्शन वन देखते हैं ना कि breadth of interest and general versatility, तो यहाँ पर हम बात करते हैं रुचि की व्यापकता और सामान्य बहुमुखी प्रतिभा, तो ये चीजें तो नॉर्मल बच्चों में भी हो सकती है, ठीक है।
सेकंड हम बात करते हैं तो जो गिफ्टेड चाइल्ड है, ठीक है, जो नॉर्मल चाइल्ड है, तो ये जरूरी थोड़ा ना कि नॉर्मल जो चाइल्ड है वो शारीरिक रूप से स्वस्थ ना हो, तंदुरुस्त ना हो। जो नॉर्मल बच्चा है सोशल मेच्योरिटी, उसकी जो सोशल मेच्योरिटी है, सामाजिक परिपक्वता है, वो अच्छी ना हो। तो यहाँ पर जब हम गिफ्टेड चाइल्ड की बात करते हैं ना, तो सामान्य बच्चों से किस चीज़ में आगे निकल सकता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, सी, अकेडमिक अचीवमेंट। तो गिफ्टेड बच्चों का हम एक नॉर्मल देखते हैं, उनकी अकेडमिक अचीवमेंट जो होती है वो अच्छी होती है, ठीक है, वो नॉर्मल बच्चों से ज़्यादा अच्छी उनकी होती है, तो इस फील्ड में वो बच्चा आगे निकल सकता है। आगे क्वेश्चन नंबर 27, यह ऐतिहासिक कानून उन व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा और संवर्धन का प्रयास करता है जो विकलांगता क्षेत्र में दूसरों की तुलना में कहीं अधिक पिछड़ गए हैं, कहीं अधिक हाशिए पे चले गए हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन क्या दे रखा है, national trust act 1999, the tenth five year जो प्लान था, उसके बाद NCF national curriculum framework 2005 या सभी। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, option number A, national trust act 1999 में आया था, जो किसने बनाया गया, जो इस तरह के जो हाशिए पे चले गए जो बच्चे हैं, ठीक है, तो इनके लिए ये आया था ताकि इन बच्चों को आगे बढ़ाया जा सके, इनको ऊपर उठाया जा सके, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्र न्यास ने, ठीक है, नेशनल ट्रस्ट जिसकी अभी हमने बात की, national trust has establish a national resource centre for display of available assistive devices is called, कि राष्ट्र न्यास ने उपलब्ध सहायक उपकरणों के प्रदर्शन के लिए एक राष्ट्रीय संसाधन केंद्र की स्थापना की, जिसे क्या कहा जाता है, ठीक है, लाडली स्कीम है, शक्ति है, संभव है, इनमें से कौन सा है या इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, संभव, कि राष्ट्र न्यास ने उपलब्ध सहायक उपकरणों के प्रदर्शन के लिए एक राष्ट्रीय संसाधन केंद्र की स्थापना की, जिसे क्या कहा गया, संभव क्या कहा गया, ठीक है। जो ऑडियो विजुअल इस तरह के जो एड्स हैं इसको उपलब्ध कराने का काम करता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर 29, तो 29 अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या पूछा है, सिनेक्टिक्स किस श्रेणी के बच्चों के लिए इस्तेमाल की जाने वाली विधि है, ठीक है। Synectics is the method used for catering to which category of children, backward children, retarded children, मंदबुद्धि वाले बच्चे, क्रिएटिव चिल्ड्रन, ठीक है, या गिफ्टेड चिल्ड्रन। तो देखिए जब हम सिनेक्टिक्स की बात करते हैं ना, तो इसको हम कह सकते हैं कि क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड भी कह सकते हैं कि किसी भी प्रॉब्लम का को सॉल्व करने का एक अलग-अलग जो तरीका है, क्रिएटिव तरीका क्या है, ठीक है। तो नॉर्मली बच्चों के सामने प्रॉब्लम रखी जाती है और उनको आइडिया देने के लिए कहा जाता है कि भाई इसका, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का क्या है, किस नए तरीके से, कुछ नए तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है। तो इस तरह से जो हम सिनेक्टिक्स की बात करते हैं ना, तो इसको हम कहते हैं क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड भी कहते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व करने का क्रिएटिव तरीका। तो जब हम इसकी बात करते हैं तो किस श्रेणी के बच्चे हो गए, ठीक है, जाहिर सी बात है क्रिएटिव चिल्ड्रन हो गए, ठीक है। आगे, विशेष शिक्षा के पाठ्यक्रम को विकसित करने, मान्यता देने और विनियमित करने की सर्वोच्च जो संस्था है कौन सी है? जब हम स्पेशल एजुकेशन की बात करते हैं ना, तो ऐसा कौन सा संस्था है, कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो स्पेशल बच्चों के लिए करिकुलम डेवलप करता है, जो अलग-अलग स्पेशल एजुकेशन के क्षेत्र में जो कॉलेज हैं, जो यूनिवर्सिटीज हैं, ठीक है, उनको जो मान्यता है वो भी इसी संस्था से मिलती है, जो स्पेशल बच्चों के लिए काम करता है, जो नियम बनाता है, ठीक है, तो कौन सी संस्था है, कौन सा ऐसा प्राधिकरण है? तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, option number C, the rehabilitation council of India, जो ये एक्ट जो बना 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में बना, ठीक है। तो आरसीआई को आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर 31 कि अब देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, मांसपेशियों पर खराब नियंत्रण, कमजोरी और थकान, चलने, बात करने, बोलने कठिनाई, चीजों तक पहुँचने में कठिनाई, जटिल और यौगिक जोड़-तोड़ करने में कठिनाई निम्न में से संबंधित है। मतलब आप इस तरह से समझ सकते हैं कि कोई आपके सामने ऐसा इंसान मिले जो बिल्कुल पतला पतला हो, ठीक है, बिल्कुल कमजोर हो, उसकी हड्डियाँ दिख रही हो, सही से खड़ा नहीं हो सकता, सही से चल नहीं सकता, सही से बोल नहीं सकता, सही से उठ बैठ नहीं सकता। तो अगर इस तरह का कोई इंसान मिले तो किस तरह की रोग से, ठीक है, पीड़ित है, ठीक है, तो इस तरह के जो रोगी को क्या कहते हैं, लोकोमोटर डिसेबिलिटी। जो इस तरह के रोग से जो पीड़ित होता है, ठीक है, आप उसको सूखा रोग भी कह सकते हैं कि शरीर में बिल्कुल कोई जान नहीं है, ठीक है, ठीक से ना चल पा रहा है, ना खड़ा हो पा रहा है, ना ठीक से बोल पा रहा है, तो इस तरह की जो डिसेबिलिटी होती है उसको लोकोमोटर डिसेबिलिटी कहा जाता है। नेक्स्ट, संज्ञानात्मक विकलांगता वाले बच्चों में हो सकता है। तो देखिए जब हम संज्ञानात्मक की बात करते हैं ना, तो संज्ञानात्मक कॉग्निटिव का संबंध हमारे माइंड से होता है, मेंटल एक्टिविटीज से होता है। तो यहाँ पर पूछा है संज्ञानात्मक विकलांगता वाले बच्चों में क्या हो सकता है, memory problem, awareness problem, difficulty in problem solving. तो देखिए चाहे हम मेमोरी प्रॉब्लम की बात करें, चाहे हम अवेयरनेस प्रॉब्लम की बात करें, चाहे डिफिकल्टी प्रॉब्लम की बात करें, तीनों का ही संबंध हमारे माइंड से है, ठीक है, कॉग्निटिव एबिलिटी से है। तो जब हम आ, बात करते हैं a child with cognitive disability, तो उसमें इन तीन, तीनों ही प्रॉब्लम होगी। तो राइट आंसर क्या होगा, डी।
थर्टी थ्री क्वेश्चन, पोलियो, सूखा रोग, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी किस विकार से जुड़े हुए हैं? ठीक है, चाहे हम पोलियो की बात करें, हम रिकेट्स की बात करते हैं, सूखा रोग, मस्कुलर डायस्ट्रॉफी की बात करते हैं, तो किस तरह के विकार से, किस तरह के रोग से जुड़े हुए हैं? तो ऊपर मैंने आपको क्या बताया, जब सूखा रोग की बात करें या पोलियो की बात करें तो पो, पोलियो में भी क्या होता है, शारीरिक अक्षमता उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, मस्कुलर डायस्ट्रॉफी की हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, किस तरह की ये डिसेबिलिटी है, लोकोमोटर डिसेबिलिटी, जिसमें शरीर बिल्कुल सूख जाता है, इंसान ठीक से खड़ा नहीं हो सकता, बोल नहीं सकता, चल नहीं सकता, हाथ पैर ठीक से काम नहीं करते, तो इस तरह की डिसेबिलिटी जो होती है लोकोमोटर डिसेबिलिटी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, इसमें क्या पूछा है, आइडिया स्टैंड फॉर, आइडिया की फुल फॉर्म क्या है? Individual with disabilities education act, individual with disability implementation education act या individual with disabilities education improvement act. तो इसका फुल फॉर्म क्या है आइडिया का? तो इसका फुल फॉर्म क्या है, option number A, individual with disabilities education act, जिसका फुल फॉर्म क्या है, आइडिया। आगे लास्ट क्वेश्चन, CWSN, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Children with single need, children with special need, children with strong need या क्रिएचर विथ सॉफ्ट नीड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बी। ठीक है, बी मतलब चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, CWSN। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हमने 35 क्वेश्चन किए, तो इसमें इंक्लूसिव एजुकेशन जो पार्ट था वो थोड़ा ज़्यादा था। कल की जो हमारा सेकंड पार्ट होगा उसमें हम कुछ और क्वेश्चन के साथ आएंगे और पार्ट टू थ्री फोर में, ताकि आपका जो Unit 4 हो वो पूरे अच्छे से कंप्लीट हो सके। ठीक है, तो इसको आप अच्छे से करिए, अच्छे से पढ़िए। और यहाँ पर जैसे दो तीन चीज़ें हमने बात की, हमने इंक्लूसिव एजुकेशन की बात की, ठीक है, हमने स्पेशल एजुकेशन की बात की, तो इंक्लूसिव, और हमने इंटीग्रेटेड एजुकेशन की बात की। ठीक है, तो तीनों में हमें एक फर्क पता चला कि जब इंटीग्रेटेड की बात कर, स्पेशल की बात करते हैं तो स्पेशल में क्या होता है, स्पेशल एजुकेशन कि नॉर्मल बच्चों के लिए अलग स्कूल हो, स्पेशल बच्चों के लिए अलग स्कूल हो। इंटीग्रेटेड एजुकेशन में कि नॉर्मल बच्चों को भी, सॉरी स्पेशल बच्चों को नॉर्मल बच्चों के साथ एक स्कूल में उनको डाल दिया जाए, मतलब नॉर्मल बच्चों में स्पे-, जो स्पेशल बच्चे हैं नॉर्मल स्कूल में स्पेशल बच्चों को एंट्री तो दी जाए, लेकिन इंटीग्रेटेड एजुकेशन में स्पेशल बच्चों के लिए अलग से शिक्षा, अलग से हम बात करते हैं जो संसाधन है उसके, उसकी व्यवस्था नहीं होती। लेकिन जब स्पेशल एजुकेशन की बात करते, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं ना, तो इंक्लूसिव एजुकेशन में बच्चों को ना केवल एंट्री दी जाती है बल्कि उनके लिए स्पेशल टीचर हैं, उनके लिए संसाधन है, सब कुछ उनके लिए होता है। तो ये basically inclusive education, special education और इंटीग्रेटेड एजुकेशन में एक अंतर होता है। ठीक है, तो uh, आप अच्छे से तैयारी कीजिए। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं।